खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और ABP News को सब्सक्राइब कीजिए।
गढ़चिरौली, महाराष्ट्र। सड़क पर कहीं कोई लैंडमाइन तो बिछी नहीं है, इसलिए जवान सघन जांच करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। सड़क के दोनों तरफ लैंडमाइन डिटेक्टर के जरिए तलाशा जा रहा है, कहीं नक्सलियों ने सड़क के नीचे या सड़क के किनारे कोई आई ई डी धमाके के लिए ना बिछा रखी हो। ऐसा इसलिए क्योंकि चौबीस घंटे पहले ही ऐसे ही एक आई ई डी धमाके को अंजाम देकर नक्सलियों ने महाराष्ट्र के गढ़चिरौली में पंद्रह जवानों को शहीद कर दिया। जवानों की इसी शहादत ने आज ये सवाल पूछने को मजबूर किया है, आतंकी हमले में राजनीतिक दल राष्ट्रवाद का हल्ला करते हैं तो नक्सली हमले में सन्नाटा क्यों?
Nationalism is an important issue. It has a, been a part of our part of our core ideology since nineteen fifty when the Bharatiya Jansangh was formed.
ये जो राष्ट्रवाद है सूडो राष्ट्रवाद है, ये ढोंगी राष्ट्रवाद है, ढोंग बोलते हैं ना, छद्म राष्ट्रवाद, ढोंग राष्ट्रवाद है, राष्ट्रवाद है सूडो राष्ट्रवाद, ढोंगी राष्ट्रवाद,
अरुण जेटली कहते हैं राष्ट्रवाद बीजेपी की रग रग में बसा मुद्दा है। राजीव शुक्ला कहते हैं बीजेपी का राष्ट्रवाद नकली है।
छद्म राष्ट्रवाद, ढोंग राष्ट्रवाद है, असली राष्ट्रवाद
लेकिन जब नक्सली हमले में शहीद हुए जवान की पत्नी पति के शव के आगे बिलख रही थी, तब बीजेपी और कांग्रेस दोनों दलों का राष्ट्रवाद ढांढस बंधाने के नाम पर गायब था। सवाल यह है, आतंकी हमले में देश के जवान शहीद हुए तो प्रधानमंत्री भी श्रद्धांजलि देते हैं, कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी भी श्रद्धांजलि देने पहुंचते हैं, लेकिन जब नक्सली हमले में देश के पंद्रह जवान शहीद हुए तो बड़े बड़े दलों का राष्ट्रवाद क्यों खामोश हो गया?
In every election it's an issue for us. ये तो गर्व का विषय है कि राष्ट्रवाद अपने देश के अंदर चुनाव का मुद्दा है। इसमें आरोप क्या है?
असली राष्ट्रवाद इनका कुछ नहीं है।
चूंकि महाराष्ट्र में नक्सली हमला हुआ तो मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस और महाराष्ट्र से ही आने वाले केंद्रीय गृह राज्य मंत्री हंसराज अहीर ही शहीदों के शव को श्रद्धांजलि देने पहुंचे। सवाल यह है, मसूद अजहर को अंतर्राष्ट्रीय आतंकी घोषित करा के रक्षा मंत्री और वित्त मंत्री पच्चीस मिनट की प्रेस कॉन्फ्रेंस में सरकार के राष्ट्रवादी चरित्र का गुणगान करते हैं, लेकिन पच्चीस मिनट की प्रेस कॉन्फ्रेंस में केंद्र के दो दो मंत्री नक्सली हमले में शहीद जवानों की शहादत पर चुप क्यों रहे?
प्रभाव की वजह से अगर वो भी रुकावट गई।
कांग्रेस के दो बड़े प्रवक्ता यू पी ए राज में हुई सर्जिकल स्ट्राइक का आंकड़ा लेकर तीस मिनट प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, लेकिन पंद्रह जवानों की शहादत पर कांग्रेस की तरफ से सिर्फ सियासत ही क्यों होती है?
कि मोदी सरकार के अंतर्गत लगातार इंटेलिजेंस फेलियर क्यों हो रहा है?
इसीलिए राष्ट्रवाद के चुनाव में नक्सलवादी हमले के बाद शहादत पर सुविधानुसार राष्ट्रवाद जगाती राजनीति की आज घंटी बजाओ।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अनुराग मुस्कान। अच्छा, देश के लिए जवान शहीद हों तो क्या राजनीतिक दल देखेंगे कि वो आतंकवाद की वजह से शहीद हुए या फिर नक्सलवाद के कारण शहीद हुए? हम और आप जैसे खाने में नमक स्वाद के अनुसार लेते हैं, लगता है हमारे देश के राजनेताओं का राष्ट्रवाद भी अपने स्वाद के अनुसार ही जागता है। वरना बुधवार को महाराष्ट्र के गढ़चिरौली में पंद्रह जवानों की शहादत के बाद चुनावी रैलियों में व्यस्त नेताओं को क्यों नहीं शहीदों को श्रद्धांजलि देने का मौका मिला, क्यों नहीं मिला? पुलवामा आतंकी हमले के बाद आपने देश में सैकड़ों घंटों की tv रिपोर्ट, नेताओं के बयान, तमाम बयान सुने होंगे, लेकिन जब नक्सली हमले के बाद सब खामोश हो गए तो ABP News ग्राउंड जीरो से आपके लिए रिपोर्ट लेकर आया है। साथ ही यह भी बताएंगे हम कि कल देश में लाल आतंक के कारण शहीद हुए जवान किस स्पेशल फोर्स के थे जिन्होंने देश के लिए अपनी जान दे दी।
पत्नी के माथे पर शहीद पति के पार्थिव शरीर पर अर्पित हुए फूल ही अब रहेंगे, क्योंकि सिंदूर तो नक्सली हमले से मिट चुका है। शहीद भाई के ताबूत से चिपका छोटा भाई समझ नहीं पा रहा घर को कैसे कौन संभालेगा। कुर्सी पर बैठी शहीद जवान की पत्नी के आंसू लगातार बहे जा रहे हैं। देश को लाल आतंक से बचाते पति ने प्राण राष्ट्र के लिए दे दिए। बेसुध होती पत्नी को संभालना मुश्किल हो रहा है। नक्सली हमले में शहीद हुए जवान के घर पर दुख के टूटे पहाड़ ने परिवार की चीख निकाल दी है। शहीद जवान की मां के आंसू कैसे रुकेंगे? जवान बेटा नक्सली हमले में प्राणों की आहुति दे चुका है।
लेकिन देश की राजनीति अपनी रफ्तार से जारी है। प्रधानमंत्री संवेदना जारी करने के बाद चुप हैं। रक्षा मंत्री मसूद अजहर को अंतर्राष्ट्रीय आतंकी घोषित कराकर खुश हैं। गृह मंत्री चुनावी रैली में श्रद्धांजलि देकर मानो कर्तव्य निभा चुके हैं। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी श्रद्धांजलि का ट्वीट करके रैलियां करने में व्यस्त हैं। प्रियंका गांधी सांप सपेरों के बीच चुनावी दौरे कर रही हैं और राष्ट्रवादी साध्वी बहत्तर घंटे के बैन के बीच भजन कीर्तन से प्रचार में जुटी हैं। और वित्त मंत्री कहते हैं,
ये कहना कि शहीदों की कुर्बानी को याद रखना वोट देने से पहले, किसी पार्टी का नाम नहीं, किसी कैंडिडेट का नाम नहीं, कि भाई पेट्रियोटिज्म है जो लोग देश के लिए शहीद होते हैं, तो राष्ट्रवाद के ऊपर वोट मांगना, इससे मॉडल कोड ऑफ कॉन्डक्ट कहां से वायलेट होता है?
सवाल यही तो है, आतंकी हमले में शहीद तो राष्ट्रवाद याद रहता है, नक्सली हमले में शहीद तो पार्टियों का राष्ट्रवाद खामोश क्यों? जवाब समझने के लिए पहले नक्सली हमले की ग्राउंड जीरो से रिपोर्ट देखिए। ABP News संवाददाता रजत वशिष्ठ महाराष्ट्र में गढ़चिरौली की उसी जगह पर मौजूद हैं जहां से सिर्फ तीन सौ मीटर की दूरी पर बुधवार दोपहर नक्सलियों ने आई ई डी धमाका करके पंद्रह जवानों को शहीद कर दिया।
महाराष्ट्र के गढ़चिरौली जिले में कुरखेड़ा से पुराड़ा मार्ग पर कल नक्सलवादियों ने लैंडमाइन ब्लास्ट किया था और इस ब्लास्ट में महाराष्ट्र पुलिस के पंद्रह जवान जो हैं वो शहीद हो गए थे। जंगल में जो बहने वाले अलग अलग छोटे छोटे पानी की धाराएं होती है, जो नाले होते हैं, उन्हें रास्ते के नीचे से पानी का फ्लो जो होता है उसे पास कराने के लिए सीमेंट के पाइप रास्ते के नीचे डालकर एक छोटा पुल बनाया जाता है। इसी प्रकार का वो पुल वहां पर था। उसी सीमेंट के पाइप में शायद नक्सलवादियों द्वारा लैंड माइन जो है वो लगाई गई थी और उसी का ब्लास्ट होने से, उसी का विस्फोट होने से पंद्रह पुलिस जवान जो है वो शहीद हो गए थे।
संवाददाता रजत वशिष्ठ नक्सलियों के गढ़ में उस जगह भी पहुंचे जहां हमले से कुछ घंटे पहले नक्सलियों ने नेशनल हाईवे एक सौ छत्तीस से जुड़ा काम कर रही कंस्ट्रक्शन कंपनी की दर्जनों गाड़ियों को, मशीनों को जलाकर राख कर दिया था और लाल बैनर नक्सलियों ने टांग रखा है कि विकास के नाम पर सड़क पुलिया मत बनाओ।
तस्वीरों में देख सकते हैं कि कितने बड़े पैमाने पर नक्सलवादियों ने यहां पर मध्य रात के बाद पहुंचकर आगजनी की थी। करीब तीस से ज्यादा truck, J C B machines, Poclain machines और यहां पर हॉट मिक्स प्लांट था ठेकेदार का, जहां से सड़क निर्माण के लिए आवश्यक जो सामग्री है वो ले जाई जाती थी।
सब पूरा मतलब जलाने के जला देने के बाद में बोले कि भाई हाँ कोई आएगा तो बता देना कि हम नक्सलवादी सौ से ऊपर हैं और जला के चले गए, ऐसे करके बोल देना, ऐसे खुद ही बोल दिए वो लोग।
गढ़चिरौली के दादापुर गांव में विकास विरोधी नक्सलियों की इसी आतंकी हरकत के बाद क्विक रिस्पांस टीम के जवान कैंप से निकले थे, जिनकी गाड़ी को घात लगाकर नक्सलियों ने आई ई डी धमाके में बुधवार को उड़ा दिया। लेकिन चुनाव से पहले पुलवामा आतंकी हमले में शहीद जवानों को जैसे श्रद्धांजलि देने प्रधानमंत्री, कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी, सरकार के तमाम मंत्री, विपक्ष के नेता पहुंचे। चुनाव के दौरान नक्सली हमले में शहीद जवानों को श्रद्धांजलि देने सिर्फ महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री और केंद्रीय गृह राज्य मंत्री हंसराज अहीर पहुंचते हैं और गृह मंत्री राजनाथ सिंह दिल्ली की रैली में कहते हैं,
बहनों भाइयों, सुरक्षा का जब सवाल आता है, देश के मान सम्मान और स्वाभिमान का सवाल आता है, तो मैं समझता हूं कि सारी राजनीतिक पार्टियों को अपने सारे भेदभावों को भूलकर जवानों के साथ खड़ा होना चाहिए।
क्या राजनीतिक दल देश के जवानों की शहादत पर सुविधानुसार अपना राष्ट्रवाद जीवित करते हैं? इस सवाल की वजह को अब समझिए। रक्षा मंत्री, वित्त मंत्री ने गुरुवार को पच्चीस मिनट की प्रेस कॉन्फ्रेंस की। मसूद अजहर को अंतर्राष्ट्रीय आतंकी घोषित करने पर दोनों मंत्रियों ने बीजेपी के राष्ट्रवाद का जमकर प्रचार प्रसार किया।
Nationalism is an important issue. It has a, been a part of our part of our core ideology since nineteen fifty when the Bharatiya Jansangh was formed. In every election it's an issue for us. ये तो गर्व का विषय है कि राष्ट्रवाद अपने देश के अंदर चुनाव का मुद्दा है। इसमें आरोप क्या है?
लेकिन पच्चीस मिनट की बीजेपी की प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक भी शब्द नक्सली हमले या नक्सली हमले में शहीद हुए जवानों पर नहीं बोला गया। यही हाल कांग्रेस का है। कांग्रेस के दो प्रवक्ता राजीव शुक्ला, रागिनी नायक ने तीस मिनट तक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। कांग्रेस ने तीस मिनट की प्रेस कॉन्फ्रेंस में मसूद अजहर पर बीजेपी के राष्ट्रवाद को कटघरे में खड़ा किया।
ये मसूद अजहर कौन है? कांग्रेस सरकार ने तो उसको गिरफ्तार करके रखा हुआ था, जम्मू की जेल में था, उसको छोड़ के तो भाजपा सरकार आई थी।
लेकिन तीस मिनट की कांग्रेस की प्रेस कॉन्फ्रेंस में नक्सली हमले को लेकर सिर्फ सियासत हुई।
देश के पंद्रह जवान पंद्रह जवान जो नक्सली हमले में शहीद हुए, ये क्विक रिस्पांस टीम से जुड़े हुए थे। जी हां, लेकिन ये जवान थे क्रैक सिक्सटी यानी सी सिक्सटी कमांडो फोर्स के। ये उस कमांडो फोर्स से ट्रेनिंग पाए जवान थे जिनसे नक्सली थर्राते हैं, डरते हैं, कांपते हैं। हमारे देश के नेता जब सिर्फ चुनावी रैलियों में अपना राष्ट्रवाद दूसरे के राष्ट्रवाद से बड़ा बताने में जुटे हैं, तब ABP News के संवाददाता जितेंद्र दीक्षित आपको शहीद हुए जवानों की सी सिक्सटी कमांडो फोर्सेस की कहानी बताने जा रहे हैं। वो फोर्स जिसके जवानों के लिए राष्ट्र ही सर्वोपरि है।
उत्तर पूर्वी महाराष्ट्र के गढ़चिरौली जिले का दंडकारण्य जंगल, वो जगह जहां मौत किसी भी कोने में घात लगाए बैठी हो सकती है। ये वो इलाका है जहां से नक्सलियों का रेड कॉरिडोर उत्तर पूर्वी भारत से होते हुए दक्षिण की तरफ जाता है। लेकिन इसी इलाके में नक्सलियों के लिए पिछले दो दशक में मौत का दूसरा नाम बन गई C sixty commando force.
Bharat में अंदरूनी सुरक्षा के लिए एक बड़ी चुनौती है नक्सलवाद। अतिवादी विचारधारा से प्रभावित होकर देश के कई राज्यों में चंद लोग अपने मकसद को हासिल करने के लिए हिंसा का सहारा लेते हैं। ऐसे लोगों को उन्हीं की जुबान में जवाब देने के लिए एक फोर्स बनाई गई है, इसे कहते हैं सी सिक्सटी।
कमांडोज सावधान, प्लस एक राउंड भर।
जून दो हज़ार अठारह में संवाददाता Jitendra Dixit C sixty force के जिन जवानों के साथ मौजूद थे, इसी सी सिक्सटी फोर्स के ही कमांडो उस क्विक रिस्पांस टीम में मौजूद थे जिसके पंद्रह जवानों को नक्सलियों ने बुधवार को घात लगाकर शहीद कर दिया। सी सिक्सटी कमांडो फोर्स के जवान नक्सलियों की टारगेट लिस्ट बनाकर रखते हैं और हिट लिस्ट के नक्सली को मारकर उस पर क्रॉस का निशान लगा देते हैं। लोहे को लोहा काटता है, इस सिद्धांत पर उन्नीस सौ इक्यानवे में तैयार की गई फोर्स के पीछे दिमाग रहा महाराष्ट्र पुलिस के पूर्व डी जी के पी रघुवंशी का। उन्नीस सौ इक्यानवे में गढ़चिरौली में बतौर एस पी तैनात रहे के पी रघुवंशी ने नक्सलवाद को नक्सलियों के तरीके से ही खत्म करने के लिए सी सिक्सटी फोर्स तैयार की थी।
तो कहा कि भाई बताओ, तो उनमें से एक दो ने खड़े होकर कहा कि साहब आप हमको इन्हीं तरह का एक ग्रुप बना दीजिए, जो नक्सलाइट्स जो घूमते हैं उनको दलम बोलते हैं, तेलुगु वर्ड है दलम, तो दलम के रूप में घूमते हैं, हमको वहां की टोपोग्राफी मालूम है, हमको वहां का उनका सारा आने जाने के रास्ते मालूम है, हमको आप हथियार दे दो, हमको भी जंगल में छोड़ दो, हम उनसे निपट लेंगे।
सी सिक्सटी में सी का अर्थ है क्रैक और सिक्सटी का मतलब था साठ जवान, क्योंकि सबसे पहले साठ जवानों के साथ ही क्रैक सिक्सटी यानी सी सिक्सटी फोर्स तैयार की गई। इसमें भर्ती किए जाने वाले सभी कमांडो स्थानीय माडिया और गोंद आदिवासी समुदाय से लिए गए।
ऐसा इसलिए क्योंकि ये लोग यहाँ की स्थानीय भाषा, भौगोलिक परिस्थिति और जंगल के रास्तों से बखूबी परिचित हैं। ये नौजवान बिना किसी परेशानी के कई दिन जंगल में गुजारने की क्षमता रखते हैं।
हमें भी लगता था कि सही में ये हमारे आदिवासी हित के लिए लड़ रहे हैं तो हम भी इसमें शामिल हो जाएं। लेकिन कुछ दिनों बाद हम जैसे जैसे पढ़ते गए, बड़े होते गए, तो पुलिस के साथ में हमारा भी मिलना जुलना बढ़ गया। तब हमें समझ में आ गया कि ये नक्सल हमारे देश के लिए खतरा है और सबसे ज़्यादा हमारे आदिवासी समाज के लिए खतरा है, क्योंकि अनपढ़ आदिवासी को बहला फुसला कर अपने दलम में शामिल करना और उनका शारीरिक शोषण भी करना लड़कियों का, और मानसिक शोषण करके फिर उनको नक्सल से भगा देना या उनके खिलाफ गए तो मार देना, इस प्रकार का उनका काम चलता है।
इसी सी सिक्सटी फोर से कमांडो ट्रेनिंग पाए जवानों को नक्सलियों ने गढ़चिरौली में शहीद किया, जिस पर गृह मंत्री कहते हैं,
हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के जवान अधिक शहीद होते थे और जो माओवादी उग्रवादी हैं उनकी जो है किलिंग्स कम होती थी, लेकिन अब यह जस्ट रिवर्स हो गया है। और यदि हम देखें विगत पांच वर्षों में तो सिक्योरिटी फोर्सेस के किलिंग्स में भी साठ फीसदी से अधिक की गिरावट आई है।
दो हज़ार नौ से दो हज़ार चौदह के बीच नौ सौ बावन नक्सली मारे गए, आठ सौ उनचास जवान नक्सली हमले में देश में शहीद हुए, जबकि मोदी राज में आठ सौ अड़तालीस नक्सली मारे गए, तीन सौ बत्तीस जवान नक्सली हमले में शहीद हुए। नक्सली हमले अब कम हुए हैं, नक्सलवाद सीमित किया गया है। ये संभव हुआ है तो उन्हीं जवानों के दम पर जो अपनी जान पर खेलकर देश और देशवासियों की रक्षा नक्सलियों से करते हैं। लेकिन नक्सली हमले के बाद नक्सलियों के खिलाफ और जवानों की शहादत के सम्मान में राजनेताओं को राष्ट्रवाद कम ही याद आ रहा है।